Hello everyone, thepoliticalmaster में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम class 12 के political science का chapter 1 शीत युद्ध का दौर करेंगे। और इस चैप्टर का दोस्तों पार्ट 4 है। जिन भी विद्यार्थियों द्वारा इससे पहले के पार्ट नहीं देखा गया है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से जाकर आप उसे देख सकते हैं और इस चैप्टर को पूरी तरह से समझ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक कर दें, इसे शेयर भी कर दें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए आज के इस पहले टॉपिक को देखते हैं। दोस्तों आज का पहला टॉपिक है शीत युद्ध के दायरे। दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है कि दूसरे विश्व युद्ध के बाद के काल में सोवियत संघ और संयुक्त राज्य अमेरिका के बीच जो तनाव की स्थिति थी, उस इस तनाव की स्थिति को हम शीत युद्ध के नाम से जानते हैं। और ये जो तनाव की स्थिति थी दोस्तों, ये कुछ सीमा तक ही सीमित थी, यानी इसकी भी अपनी कुछ सीमा थी। यानी आप कह सकते हैं कि सर्कल से बाहर ये है, ये जो शीत युद्ध नहीं फैला, ये इसका प्रसार नहीं हुआ। इसका एक बहुत बड़ा कारण था दोस्तों। कारण की चर्चा हम आगे करेंगे, लेकिन कुछ चीज़ें जो हैं हमें जाननी चाहिए कि दायरे के बारे में कौन-कौन से ऐसे दायरे हैं जहां पर ये युद्ध बढ़ सकता था परंतु बढ़ा नहीं। तो सबसे पहले आपको पता है दोस्तों उन्नीस सौ बा-, उन्नीस सौ बासठ में, 1962 में क्यूबा मिसाइल संकट के दौरान ऐसा लग रहा था कि दोनों देशों के बीच युद्ध होकर रहेगा, क्योंकि दोस्तों एक तरफ सोवियत संघ की सेना और दूसरी तरफ अमेरिका की सेना आमने सामने पहली बार किसी युद्ध के मैदान में हुई थी। परंतु दोस्तों दोनों की समझ बूझ के बाद ये इस युद्ध की स्थिति को टाला गया। तो ये कहीं ना कहीं दोस्तों शीत युद्ध का एक दायरा था। क्लियर हो गया। ठीक इसी प्रकार से दोस्तों बर्लिन की नाकेबंदी के दौरान भी ऐसी स्थिति उत्पन्न हुई थी जो 1948। उसके बाद कोरिया मिसाइल संकट 1950, वियतनाम में अमेरिका का हस्तक्षेप जो उन्नीस सौ चौवन से 1975 था, था और हंगरी में। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी इस मैप में देख सकते हैं कि किस प्रकार से बर्लिन की घेराबंदी की गई है। इधर से आप देखते हैं कि सोवियत संघ, अ, ग्रेट ब्रिटेन, फ्रांस और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। लेकिन ये जो घेराबंदी की गई दोस्तों, ये घेराबंदी पूरी तरीके से आप कह सकते हैं युद्ध में तब्दील नहीं हो पाई। ऐसा भी नहीं है कि युद्ध नहीं हुआ, लेकिन छिटमुट युद्ध हुआ। लेकिन ये जो छिटमुट युद्ध था ये बड़े लेवल पर कन्वर्ट नहीं हो पाया, जैसा कि हमने सेकेंड वर्ल्ड वार के दौरान देखा था। तो इसे ही हम कहते हैं दोस्तों शीत युद्ध के दायरे। यानी शीत युद्ध के दौरान ऐसा नहीं था कि युद्ध नहीं हुआ, युद्ध हुआ, लेकिन बड़े लेवल पर ऐसा कोई युद्ध नहीं हुआ कि इतनी बड़ी जान माल का नुकसान हो पाया जैसा कि सेकेंड वर्ल्ड वार के दौरान हुआ था। क्लियर हो गया दोस्तों। चलिए अब हम बात कर लेते हैं अपने सेकंड टॉपिक की दोस्तों आज के। इसमें भी आप देख सकते हैं कि पहली दुनिया, दूसरी दुनिया और तीसरी दुनिया में किस तरह से अपने पूरे विश्व को बांटा गया था।
तो आज का हमारा दूसरा टॉपिक है दोस्तों, वो है शीत युद्ध और शांति। तो शीत युद्ध और शांति की बात चलो हम करते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं दोस्तों, तो शीत युद्ध की वजह से आपको जैसे कि आप सभी को पता है कि दोनों ही महाशक्तियों का जो सैनिक खर्च था वो कई गुना बढ़ने लगा। ऑब्वियस सी बात है दोस्तों, सैनिक खर्च तो बढ़े गए जब दोनों महाशक्तियाँ आपस में प्रतिस्पर्धा कर रही थी, एक दूसरे के खिलाफ आगे बढ़ रही थी। अगर अमेरिका एक परमाणु बम परीक्षण कर रहा था, सोवियत संघ दो कर रहा था, अमेरिका एक मिसाइल परीक्षण कर रहा था तो सोवियत संघ दो मिसाइल परीक्षण। तो इसी तरह से जो ये प्रतिस्पर्धा थी दोस्तों, तो प्रतिस्पर्धा में पैसे भी बहुत लगते हैं, है ना, इन परीक्षणों में, इन परमाणु बमों में, मिसाइलों में। तो इसी वजह से दोस्तों इनका सैन्य खर्च कई गुना बढ़ गया। अब जब सैन्य खर्च बढ़ता है दोस्तों, तो किसी न किसी रूप में किसी चीज़ में तो कटौती करनी पड़ेगी। तो इन्हीं दोनों देशों ने दोस्तों जन कल्याण कार्यों में पूरी तरह से कटौती कर दी। जो जन कल्याण कार्य पहले अमेरिका और सोवियत संघ द्वारा किए जाते थे नागरिकों के लिए, उनके अच्छे संसाधन के उपलब्ध कराने के लिए, अच्छी शिक्षा के लिए, अच्छे स्वास्थ्य के लिए, वो अब बंद कर दिए गए। सारा ध्यान कहाँ लगा दिए गए दोस्तों? मिसाइल बनाने में, हथियार बनाने में। तो इससे दोस्तों इन्हें लगा कि अब हमें हथियारों पर रोक लगानी चाहिए, अब अपने नागरिकों को तवज्जो देनी चाहिए। तो ऐसी स्थिति में इन्होंने खर्च को कम करने के लिए अनेक प्रकार, अनेक प्रयास किए और इस प्रयास में दोस्तों इन दोनों देशों ने के मध्य कई ऐसी संधियाँ हुई, या आप, आप कह सकते हैं कई ऐसी संधियाँ हुई। संधि में दोनों देशों ने तय किया कि कुछ ऐसे नियम बनाए जाएं कि जो परमाणु बम हमने बना लिए हैं या अन्य देशों ने बना लिए, वो वहीं तक सीमित रह जाए और हमसे कोई देश आगे ना बढ़ जाए कि बाद में भी हम इसी कसमों में लगे रहें अपने आप को आगे बढ़ाने के लिए, हथियारों घोड़ करने के लिए। तो इन्हीं सभी चीज़ों से बचने के लिए दोस्तों इन दोनों देशों ने कई संधियाँ की और इन संधियों में कुछ संधियाँ जो बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, जिसके बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे, जो हमें जाननी चाहिए और जो पेपर में भी आएंगी। तो चलिए सबसे पहले उस संधि की बात कर लेते हैं दोस्तों। उस संधि की सबसे पहली संधि है SALT, यानी स्ट्रेटेजिक आर्म्स लिमिटेशन और टॉक। SALT की फुल फॉर्म भी क्वेश्चन में पूछी जा सकती है पेपर में हंड्रेड परसेंट दोस्तों, क्योंकि इस बार आपको पता है कि जो class 12 के बोर्ड एग्जाम है जो नवंबर दिसंबर के बीच होगा, उसमें नाइन्टी परसेंट जो है नाइन्टी मिनट्स के जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो हंड्रेड परसेंट क्या होंगे, एम सी क्यूज लेवल पर होंगे, राइट। तो ऐसी स्थिति में हमें इसी आधार पर अपनी पढ़ाई को, स्टडीज़ को अभी आगे लेके जाना स्मार्ट वर्क तरीके से। तो फुल फॉर्म भी आपको लगातार याद करनी होगी। अब ये इस संधि में क्या था दोस्तों, जरा देख लेते हैं। इसके द्वारा अमेरिका और सोवियत संघ ने हथियारों के उत्पादन पर रोक लगाने के प्रयास किए और दोनों ने आपस में कुछ विशेष हथियारों को लेकर समझौता किया और यह फैसला किया कि इनके उत्पादन को या तो रोका जाएगा या सीमित किया जाएगा। अब एग्जाम्पल के सोवियत संघ और अमेरिका ने दोस्तों शीत युद्ध के दौरान ऐसे घातक हथियारों का इस्तेमाल किया, ऐसे घातक हथियारों की उत्पत्ति की जिससे पूरी दुनिया का सर्वनाश किया जा सकता है एक मिनट के दौरान ही।
तो अब उन्हें लगने लगा कि अगर हमारे पास ये संसाधन है, हमारे पास ये स्थिति है, तो इस स्थिति का उपयोग कोई दूसरा देश भी कर सकता है। अगर ऐसा करता है तो हमारी स्थिति और भी ख़राब हो जाएगी, क्योंकि दुनिया में अब जब हम दो ध्रुवीय की बात करें तो दोनों पूरी दुनिया दो ही गुटों में बटी हुई थी, एक तरफ अमेरिका एक तरफ सोवियत संघ। तो ये दोनों देश चाहते थे कि हमसे कोई देश आगे ना निकल जाए और जितना भी हमारे पास संसाधन है वो हम तक ही सीमित रहे, तो इसीलिए इस संधि को इस्तेमाल किया गया जिसे हम SALT के नाम से जानते हैं। क्लियर हो गया दोस्तों। चलिए दूसरी संधि जो काफ़ी महत्वपूर्ण है, उससे पहले आप दोस्तों ये मैप देख सकते हैं कि किस प्रकार से यहाँ पर अमेरिका और सोवियत संघ को दर्शाया गया है, है ना। SALT के रूप में यहाँ पर देखिए पूरी दुनिया अमेरिका इन्हीं दोनों देशों के हाथों में हो जाए, ऐसा कुछ इस संधि के माध्यम से इन दोनों देशों ने सोचा था। ठीक है, तो इस मैप में आप क्लियर क्लियर तौर से देख सकते हैं कि चित्रकार ने बखूबी इसे अंजाम दिया है दिखाने के लिए। अब दूसरी संधि है दोस्तों, इसके बारे में हमको बताते हैं आपको। दूसरी संधि है L T B T. L T B T means limited test ban treaty, यानी सीमित परमाणु परीक्षण संधि। अब सीमित परमाणु परीक्षण संधि क्या है, इसके नाम से आप भली भांति परिचित हो गए होंगे दोस्तों। तो सीमित क्या है कि इस कम मात्रा में ही परमाणु परीक्षण करना, यानी यह संधि दोस्तों वायुमंडल, बाहरी अंतरिक्ष और पानी के अंदर परमाणु हथियारों के परीक्षण पर प्रतिबंध लगाती है। यानी अगर कोई देश परमाणु परीक्षण करता है तो वो सीधा भूगर्भ यानी ज़मीन के अंदर ही परमाणु परीक्षण कर सकता है, वह ना तो वायुमंडल में कर सकता है, ना बाहरी अंतरिक्ष में कर सकता है, ना पानी के अंदर कर सकता है। तो इसी आपको पता है दोस्तों, जब हम 1974 और 1998 में हमने जो परमाणु परीक्षण किया था भारत ने, वो ज़मीन के अंदर किया था, राइट। तो क्योंकि हम LTBT संधि के हस्ताक्षर करता थे, यानी हमने हस्ताक्षर किया था इसी वजह से। और ये संधि दोस्तों, इस पर अमेरिका ने, ब्रिटेन और सोवियत संघ ने पाँच पाँच अगस्त 1963 को मास्को में हस्ताक्षर किए और ये 10 अक्टूबर उन्नीस से संधि क्या होगी दोस्तों, प्रभावी हो गई। तो आपको याद रखना दोस्तों, संधि पर हस्ताक्षर कब किए गए थे? उन्नीस में मास्को में पाँच अगस्त को, और संधि 10 अक्टूबर उन्नीस से लागू कर दी गई। क्लियर हो गया दोस्तों। अब बात करते हैं तीसरी संधि जो काफ़ी ही महत्वपूर्ण, यहाँ पर इस चित्र में देख सकते हैं कि किस प्रकार से अमेरिकी राष्ट्रपति जॉन एफ केनेडी और अन्य संबंधित देश जो के लोग हैं इस संधि पर हस्ताक्षर कर रहे हैं। आप इस मैप में, इस चित्र में देख सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं इस तीसरी संधि की, जिसे हम कहते हैं NPT, यानी परमाणु अप्रसार संधि, यानी परमाणु पर रोक। यानी अब इससे कह सकते हैं कि जिन देशों के पास अभी परमाणु बम है वो तो परमाणु संपन्न कहलाएंगे, लेकिन कोई दूसरा देश परमाणु परीक्षण नहीं कर पाएगा, कोई दूसरा देश परमाणु संपन्न नहीं बन पाएगा इस संधि पर हस्ताक्षर करने के बाद, ऐसा यहाँ पर लिखा गया है। तो दोस्तों हम एक बार देख लेते हैं क्या है। तो इस संधि के अनुसार उन देशों को परमाणु संपन्न देश माना गया है या माना गया है जो 1 जनवरी 1967 से पहले परमाणु हथियार का विस्फोट कर चुके हैं, परीक्षण कर चुके हैं। It means अगर हम इस संधि की बात करें तो हम भी परमाणु संपन्न नहीं कहलाएंगे, क्योंकि भारत ने तो अपना परमाणु परीक्षण कब किया था, 1974 में पहला और दूसरा 1998 में। तो इसलिए क्योंकि हमने इस संधि पर हस्ताक्षर नहीं किया है दोस्तों, ठीक है। अब इस संधि के अनुसार क्या है दोस्तों, इस संधि के अनुसार हथियार का विस्फोट कर चुके हैं या परीक्षण कर चुके हैं, और इस संधि के अनुसार इन देशों के अलावा कोई भी अन्य देश परमाणु हथियारों का परीक्षण नहीं कर सकता है। इस संधि पर 1968 में वाशिंगटन, लंदन और मास्को में हस्ताक्षर हुए और ये संधि 5 अगस्त 1970 से प्रभावी हुई। तो ये पूरी तरीके से दोस्तों संधि एक आप कह सकते हैं कि गलत थी, क्योंकि जो देश पहले परमाणु संपन्न हो चुके हैं वो तो ठीक है, लेकिन कोई दूसरा देश परमाणु संपन्न नहीं हो पाएगा, ऐसा इस संधि के अनुसार कहा गया था, जो कि सरासर गलत था, क्योंकि देश ये देश तो अधिकतर शक्ति संपन्न रह जाएंगे, बाकी देश तो दोस्त शक्ति संपन्न होंगे नहीं। तो ये संधि कहीं ना कहीं पूरी तरह से गलत थी, इसलिए इस संधि के भारत ने पूरी तरीके से विरोध किया। भारत ने कहा कि हम इस संधि पर हस्ताक्षर करेंगे तभी करेंगे जब अन्य देश भी अपने परमाणु बमों को नष्ट कर दे जिनके पास परमाणु बम है। तो अब आपको पता है कि भारत ने संधि पर हस्ताक्षर करने से मना कर दिया, तो पाकिस्तान तो पीछे पीछे आई गई, तो पाकिस्तान ने भी संधि पर हस्ताक्षर करने से मना कर दिया। एक और देश है जो इस संधि पर हस्ताक्षर नहीं किया, वह है उत्तर कोरिया। ठीक है, क्लियर हो गया दोस्तों। इसी बात पे दोस्तों एक लाइक, एक शेयर, एक सब्सक्राइब तो बनता ही है। चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें। यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों कि किस प्रकार से मैप में अच्छी तरह से स्पष्ट किया गया है कि वो कौन कौन से देश हैं जिन्होंने NPT पर हस्ताक्षर किया और परमाणु संपन्न है, और वो कौन कौन से देश हैं जो परमाणु संपन्न है परंतु NPT पर हस्ताक्षर नहीं किए हैं। तो चलिए एक बार देख लेते हैं दोस्तों। तो आप यहाँ पर एन एन डब्ल्यू मेंबर्स की स्टेट दे सकते हैं। तो सबसे पहले अगर हम देखें दोस्तों कि non signature state with non no nuclear weapons की बात करें तो जो ग्रीन दिख रहा है दोस्तों, तो इनके पास तो ना को, कोई परमाणु बम है और ना ही इन्होंने कोई NPT पर हस्ताक्षर किए हैं। अब इसके अलावा एन डब्ल्यू एस यानी that sign the treaty, अब वो लोग हैं जिन्होंने इस साइन पर, इस ट्रीटी पर सिग्नेचर किया है। तो इसी तरह आप पूरे मैप को देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और अच्छी तरह से इसको समझ सकते हैं दोस्तों। अब भारत की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर दिख रहा है दोस्तों, जैसे भारत रेड है यानी nuclear armed states not not party to the NPT, यानी भारत जो है परमाणु संपन्न देश है परंतु इसने NPT पर सिग्नेचर नहीं किया, जो रेड कलर में दिख रहा है आपको। और हम भारत के साथ साथ भारत का पड़ोसी देश पाकिस्तान भी है, तो ये वो देश हैं जिन्होंने NPT पर हस्ताक्षर नहीं किए हैं दोस्तों। ठीक है, और बहुत से ऐसे देश हैं जो येलो कलर्स में आप देख सकते हैं इन्होंने विड्रॉ कर लिया है। पहले ये सिग्नेचर तो किए थे लेकिन बाद में इन्होंने विड्रॉ कर लिया। वो कौन है? North Korea. नॉर्थ कोरिया ने दोस्तों 2003 और 2006 में परमाणु संपन्न यानी परमाणु परीक्षण किया था। यहाँ पर आप देख सकते हैं कोने में येलो कलर्स में। तो ये मैप पूरी तरह से आपको समझ, इस समझ इससे विकसित हो जाएगी दोस्तों। हमने प्रयास किया है, इस प्रयास के एक लाइक तो बनता ही है। अब बात करते हैं दोस्तों कि वो देश, मैप में आप अच्छी तरह देख सकते हैं कि NPT न्यूक्लियर वेपन देश कौन कौन से, यूनाइटेड स्टेट्स, रसिया, चाइना, ठीक है। Non NPT nuclear weapon state कौन कौन से हैं? नॉन वेपन की बात करें तो इसमें पाकिस्तान है, भारत है और नॉर्थ कोरिया। और नाटो न्यूक्लियर वेपन शेयरिंग कौन कौन से दोस्तों? तो इटली है, जर्मनी है, ठीक है दोस्तों। तो ये वो देश है जो NATO nuclear weapon sharing state NATO से शेयर करते हैं। चलिए अब बात करते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट टॉपिक, उसका नाम है नव अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था। नव अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था की अगर हम बात करें दोस्तों तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से क्वेश्चन बहुत बार पूछे गए हैं। अब इस बार दोस्तों क्योंकि एमसीक्यूज पूछे जाएंगे तो एमसीक्यूज में आपको न्यू की फुल फॉर्म आपको पता होनी चाहिए, नव अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था कब लागू की गई है पता होनी चाहिए। तो आप अपने स्टडी में परिवर्तन कीजिए क्योंकि अब हमारे पेपर भी परिवर्तन के आधार पर ही पूछा जाएगा। तो चलिए बात कर लेते हैं नव अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था के बारे में। तो नव अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था क्या है दोस्तों? शीत युद्ध के दौरान बनी तीसरी दुनिया यानी गुट निरपेक्षता में शामिल लगभग सभी वह देश जो अभी अभी आज़ाद हुए थे और गरीब व अल्प विकसित थे। उस समय उनके सामने मौजूद सबसे बड़ी चुनौती थी आर्थिक विकास करने की और देश को गरीबी के जाल से बाहर निकालने इनकी ज़रूरत थी। तो ऐसी स्थिति में आप आर्थिक विकास तभी हो पाएगा दोस्तों जब विकास करने के साधन उपलब्ध हों, विकसित करने के साधन उपलब्ध हो, और वो साधन तभी उपलब्ध हो सकते हैं जब विकसित देशों द्वारा इन विकासशील देशों का सहयोग किया जाए। और ऐसी स्थिति में क्या हुआ दोस्तों कि गुटनिरपेक्ष आंदोलन या तीसरे विश्व के देशों ने पुरानी विश्व अर्थव्यवस्था को समाप्त करके नई अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था के जन्म तथा स्थापना को प्रोत्साहित किया। और सत्तर के दशक में इन विकासशील देशों ने राजनीतिक स्वतंत्रता के साथ साथ आर्थिक स्वतंत्रता की मांग भी आरंभ कर दी थी, जिसके परिणाम स्वरूप एक नई अवधारणा, नई अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था का जन्म हुआ। तो नई अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था का अगर हम एक शब्द में बात बताएं आपको दोस्तों, इसका अर्थ क्या होता है? नई अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था का मतलब होता है कि एक ऐसी व्यवस्था जिसमें विकासशील देशों को विकसित देशों के बाजार में अपने माल को बेचने का अधिकार मिले, विकसित विकासशील देश को अपने संसाधनों पर अधिकार प्राप्त हो। ये थी दोस्तों नव अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था, क्योंकि इससे पहले दोस्तों जितने भी विकासशील देश है उन पर किसी न किसी देश का अधिकार था, या आप कह सकते हैं उपनिवेश थे। जैसे एग्जाम्पल के लिए अगर हम भारत की बात करें तो भारत ब्रिटेन का उपनिवेश था और भारत के जितने भी संसाधन थे उस पर ब्रिटेन का अधिकार था। लेकिन नव अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था के बन जाने के बाद अब विकासशील देशों के अपने अर्थव्यवस्था पर अपने संसाधनों पर पूरा अधिकार हो गया था। ये एक बहुत बड़ा चेंज था नियो के लागू होने के बाद। अब बात करते हैं दोस्तों नियो लागू कौन करता है, ये स्थिति कैसे आती है, तो उसकी चर्चा करना बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो वो है दोस्तों जो नियो को लागू करता है उसका नाम क्या है, अंकटाड। अंकटाड दोस्तों संयुक्त राष्ट्र संघ का एक संगठन है। अंकटाड का फुल फॉर्म पूछा जा सकता है। UNCTAD it means United Nation Conference on Trade and Development. और अंकटाड ने दोस्तों एक एक पॉलिसी लागू की, आप कह सकते हैं कि एक रिपोर्ट पेश की, रिपोर्ट का नाम भी पूछा जा सकता है। उस रिपोर्ट का नाम है towards a new trade policy for development के नाम से रिपोर्ट का प्रस्तुत की गई 1972 में। अब अंकटाड क्योंकि दोस्तों यूनाइटेड नेशन ऑफ ऑर्गेनाइजेशन का एक सह संस्थापक संगठन है, तो आप कह सकते हैं ये जो यूनाइटेड नेशन है पूरी तरह से अंकटाड या नियो के स्थापना में प्रमुख भूमिका निभाया था। अब यूनाइटेड नेशन ऑफ ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना कब की गई ये भी आपको पता होना चाहिए, 24 अक्टूबर 1945 में, ठीक है, सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद। अब देख लेते हैं दोस्तों इस अंकटाड ने जो अपनी नई पॉलिसी फॉर रिपोर्ट जारी की, इस रिपोर्ट में क्या-क्या संभावनाएं प्रस्तुत की गई थी, क्या-क्या सुधार किए गए थे, उस सुधार के बारे में जान लेते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों जो सबसे पहला सुधार था वो ये था कि अल्प विकसित देशों का अपने संसाधनों पर पूर्ण नियंत्रण होगा। इससे पहले दोस्तों जो अल्प विकसित देश है या विकासशील देश है उन्हें अपने संसाधनों पर पूर्ण नियंत्रण नहीं था। क्लियर। दूसरा है दोस्तों अल्प विकसित देशों को विकसित देशों के बाजार में व्यापार करने का मौका मिले, यानी जो अल्प विकसित देश है वो अपने माल को, तैयार माल को दूसरे देशों में आसानी से बेच सकते हैं। ये इस संधि, ये इस पॉलिसी के बाद दुनिया में लागू किया गया। विकसित देशों से मंगाई जाने वाली जो प्रौद्योगिकी की कीमत कम हो। अब दोस्तों किसी भी देश को विकास करने के लिए प्रौद्योगिकी का इस्तेमाल करना बहुत ज़रूरी होता है, और छोटे देश जो विकसित नहीं थे, गरीब थे, वो इतनी बड़ी बड़ी प्रौद्योगिकी को खरीद नहीं सकते थे महंगे दामों पर। तो इसमें यह प्रावधान किया गया कि जो विकसित देश हैं वो विकासशील देशों को मशीनरी जो है, प्रौद्योगिकी है, वो कम कीमत पर दें, जिससे कम कीमत होने की वजह से वो आसानी से खरीद सकते हैं और इसे वजह से वो अपना विकास करने में सब क्या होंगे, सफल हो जाएंगे। इसके अलावा दोस्तों अल्प विकसित देशों को भी अंतर्राष्ट्रीय संस्थानों में विकसित देशों जितना महत्व दिया जाए। इस पॉल-, इस पॉलिसी में क्या किया गया कि जो अल्प विकसित देश है उन्हें डब्ल्यू टी ओ में, जिसे हम वर्ल्ड ट्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं, में उतना ही स्थान दिया जाए जितना विकसित देशों को दिया जाता है, उनको उतना ही महत्व हो जितना विकसित देशों का होता है।
तो ये दोस्तों थी नव अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था, यानी नव अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था लागू होने के बाद विकासशील देशों में ये परिवर्तन किया गया और इस परिवर्तन ने दोस्तों विकासशील देशों को पूरी तरीके से हम कह सकते हैं एक प्रकार से विकास करने में मददगार साबित किया और मददगार हुई ये इस योजना के दौरान। क्लियर हो गया दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों पृथकतावाद। पृथकवाद हमने दोस्तों गुट निरपेक्ष आंदोलन के दौरान आपको बताया था, तो एक अलग से वर्ड भी आया हुआ है, तो इसलिए हमने इसे सोचा कि इसे अलग से आपको बताते चले। तो पृथकतावाद का मतलब क्या होता है दोस्तों, एक ऐसी नीति आप कह सकते हैं कि, कि अपने आप को विश्व के अन्य देशों से पूरी तरह से अलग रखना, संबंध नहीं रखना ही क्या कहलाता है पृथकतावाद। यानी अंतर्राष्ट्रीय मामलों से पूरी तरह से अपने आप को अलग रखना। अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय मामलों में कोई भी घटना घटित हो तो उस घटना से ये अपने आप को संबंध नहीं रखते हैं, ऐसे हम क्या कहते हैं पृथकतावाद। एग्जाम्पल के लिए दोस्तों अगर बात करें तो स्विट्जरलैंड जो है पृथकतावाद का एक अच्छा नमूना हो सकता है, एग्जाम्पल आप कह सकते हैं। अगला है शब्द दोस्तों वह है देतान्त। देतान्त भी एक इम्पोर्टेंट शब्द है दोस्तों, बहुत बार इसका प्रयोग किया जाता है। देतान्त की अगर हम बात करें दोस्तों, देतान्त एक फ्रांसीसी शब्द है जिसका शाब्दिक अर्थ क्या होता है दोस्तों, शिथिलता अथवा तनाव शिथिल, यानी एक ऐसा माहौल जिसमें दोनों देश पहले आपस में प्रतिस्पर्धा में लगे हों, आपस में आ, आ, कैसे लड़ाई में लगे हों, उनमें आपस में तनाव का माहौल हो, आपस में विरोधी संबंध रखते हों। जब वो देश इन सभी तनाव माहौल से आगे निकलकर आगे बढ़ जाते हैं और उनमें मित्रवत संबंध स्थापित हो जाते हैं, शांति माहौल स्थापित हो जाता है, तो उसी के लिए ही दोस्तों इस देतान्त शब्द का प्रयोग किया जाता है, है ना। उनमें इस प्रकार के संबंधों के स्थान पर मित्रतापूर्वक संबंध स्थापित हो जाना ही देतान्त कहलाता है। और अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में देतान्त शब्द का प्रयोग दोस्तों मुख्य रूप से दो महान शक्तियों के रूप में किया जाता है, वह है सोवियत संघ और अमेरिका। आपको पता है कि 1945 उन्नीस सौ सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद 1945 से लेकर 1991 तक जब तक सोवियत संघ विघटन नहीं हो जाता तब तक इनमें तनाव था, कभी इनमें तनाव शैथिल्य का माहौल रहा। तो इसीलिए अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में देतान्त शब्द का प्रयोग इन्हीं दोनों देशों के लिए किया जाता है। क्लियर हो गया दोस्तों। ये भी पूछा जाता है क्वेश्चन में, इस बार पूछा जाएगा भी क्योंकि एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन आएंगे आपके पेपर में इस बार, फर्स्ट जो आपका बोर्ड होगा। तो ये थी दोस्तों। अब मित्रवत संबंध स्थापित हो रहे थे, पहले दोनों में तनाव था, अब तनाव के साथ जो संबंध स्थापित हो रहे थे उसमें बहुत सारी संधियाँ की गई। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दोनों देशों के नेता अपने अपनी संधियों पर हस्ताक्षर कर रहे हैं। क्लियर। चलिए अब बात कर लेते हैं दोस्तों अपरोध। अपरोध के बारे में भी प्रश्न पूछा जाता है कि अपरोध से आप क्या समझते हैं। अपरोध का अर्थ होता है दोस्तों कि वह स्थिति आप कह सकते हैं कि जब जिसमें दोनों देश आपस में युद्ध करने खतरा नहीं लेते, क्योंकि दोनों देश बहुत शक्तिशाली होते हैं और युद्ध के बाद होने वाली हानि को उठाना नहीं चाहते। एग्जाम्पल के लिए अपरोध क्या है दोस्तों कि जब आमने सामने दो देश हों और दोनों क्या हो दोस्तों शक्तिशाली हों, दोनों पर दोनों परमाणु शक्ति संपन्न है, अमेरिका भी परमाणु शक्ति संपन्न था और सोवियत संघ भी परमाणु शक्ति संपन्न था। दोनों देशों को दोस्तों यही लग रहा था कि अगर मैंने अगर एग्जाम्पल का ए ने अगर अमेरिका ने सोवियत संघ पर आक्रमण किया तो सोवियत संघ भी इतना कैपेबल था दोस्तों कि वो अमेरिका के ऊपर पलटवार कर सकता था। तो ऐसी स्थिति में दोस्तों दोनों देशों ने क्या किया कि युद्ध नहीं करने की स्थिति को हमेशा बरकरार रखा। इसे ही कहा जाता है दोस्तों अपरोध की स्थिति। यानी जब दोनों देश शक्तिशाली हों, दोनों के पास समान हथियार हो, तो दोनों देश दोस्तों हानि उठाने के पक्ष में नहीं होते हैं, क्योंकि दोनों देशों को बराबर हानि उठानी पड़ सकती थी ऐसी स्थिति में। इसे ही कहा जाता है अपरोध की स्थिति का होना। ठीक है, अब इम्पोर्टेंट पॉइंट्स अगर हम बात करें दोस्तों तो दूसरे विश्व युद्ध का आगाज 1 सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस को हुआ था। अब 1 अगस्त उन्नीस सौ उनतालीस को कब हुआ? जब जर्मनी ने पोलैंड आक्रमण करके पोलैंड पर आक्रमण करके उस पर अधिकार कर लिया। तो शीत युद्ध यानी सेकेंड वर्ल्ड वार का जो आरंभ हुआ था उन्नीस सौ उनतालीस में, बताया कब हुआ था? जर्मनी द्वारा पोलैंड पर आक्रमण करने के बाद सेकेंड वर्ल्ड वार की शुरुआत हुई थी। दूसरी तरफ फ्रांस और इंग्लैंड ने जर्मनी पर आक्रमण करने की घोषणा कर दी। यहीं से दूसरे विश्व युद्ध की शुरुआत मानी जाती है। इसे आप अच्छी तरह से दोस्तों देख लेना और इसे स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। और यदि आपको PDF चाहिए तो आप हमें टेलीग्राम पर फॉलो करें, वहां पर आपको हर टॉपिक की दोस्तों PDF मिल जाएगी। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा बात करते हैं दूसरे विश्व युद्ध के परिणाम की। तो दूसरे विश्व युद्ध का परिणाम दोस्तों इसमें क्या होता है कि जन धन की अत्यधिक हानि हुई सेकेंड वर्ल्ड वार में। अमेरिका एवं सोवियत संघ का शक्ति के रूप में उदय हो गया, यानी दो देश उदय होते हैं शीत युद्ध के बाद, यानी सेकेंड वर्ल्ड वार एक अमेरिका और एक सोवियत संघ। यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना होती है, साम्यवादी प्रवृत्ति को बढ़ावा मिलता है, कोल्ड वार भी आरंभ हो जाता है दोस्तों सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद, और उपनिवेशवाद का पतन हो जाता है क्योंकि अब देश आज़ाद हो गए थे। और इसके बाद दोस्तों यूरोप के राजनीतिक मानचित्र में बहुत सारे परिवर्तन आए। तो ये हैं दूसरे विश्व युद्ध के परिणाम। एक टॉपिक दोस्तों जो हमसे छूट गया वो है बर्लिन। तो दोस्तों बर्लिन के बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ से भी क्वेश्चन बहुत बड़े बार बार पूछा गया कि बर्लिन की दीवार कब गिरी। तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ तो कि बर्लिन की दीवार कब गिरी थी, है ना। हमें पता है कि बर्लिन की पहले हमने आपको बता दिया कि बर्लिन की जो नाकाबंदी की गई थी 1948 में। उसके बाद अगर हम बर्लिन की दीवार की बात करें तो दोस्तों बर्लिन की दीवार जब आप कह सकते हैं उसे बनाई गई थी तो 1961 में बर्लिन की दीवार को खड़ी कर दिया गया था, नहीं इसे 1961 में बर्लिन की दीवार को खड़ी कर दी। इसे दो भागों में बांट दिया गया था, पूर्वी जर्मनी और पश्चिमी जर्मनी। जो पूर्वी जर्मनी था दोस्तों वह साम्यवादी यानी सोवियत संघ के साथ था, जो पश्चिमी जर्मनी था वो था पूंजीवादी और अमेरिका के साथ था। ये थे दोस्तों बर्लिन की दीवार। अगर हम बर्लिन की दीवार की बात करें दोस्तों तो बर्लिन की दीवार कब गिराई गई थी? 9 नवंबर, जी हाँ 9 नवंबर 1989 को बर्लिन की दीवार को गिरा दिया गया। और जैसे बर्लिन की दीवार को ढा दिया गया उससे दोस्तों शीत युद्ध की जो है पूरी तरह से शीत युद्ध का समाप्त कह सकते हैं कि आप शीत युद्ध का प्रति, प्रतीकात्मक अंत हो गया था इस बर्लिन की दीवार के ढहने के बाद। क्लियर हो दोस्तों? तो ये थी दोस्तों शीत युद्ध का पूरा चैप्टर। नेक्स्ट पार्ट में दोस्तों हम इस चैप्टर के जितने भी इम्पोर्टेंट एमसीक्यूज मिलते हैं वो सारे लेकर आएंगे। दोस्तों वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें। यदि आपको दोस्तों इस चैप्टर से संबंधित कोई भी डाउट्स है तो उसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें, हमारे द्वारा उसको उत्तर दिया जाएगा। चारों पार्ट देखने दोस्तों उसे समझ विकसित करें। वीडियो देखने के लिए एक बार फिर से आप सभी का धन्यवाद। हमें यूट्यूब पर सपोर्ट करें। जय हिंद, धन्यवाद।